आज हम पढ़ने वाले हैं टोकी ओलम्पिक्स के बारे में जो कि 2021 में हुए थे तो शुरू करते हैं सिल्वर मेडल जीता है वेट लिफ्टिंग में जीता है ठीक है रवी कुमार दहिया ने जीता है सिल्वर मेडल इन्होंने रैसलिंग में जीता है पीवी सिंदु ने ब्रॉंच जीता है बैडमिंटन में लोगलीना बोर्गा हैन ने ब्रॉंच जीता है बॉक्सिंग में ठीक ह इंडियन मैन टीम ने होकी में ब्रॉंज जीता है ठीक है तो यह सारे मैडल की लिष्ट थी जो इन्हों ने जीता है और क्वेशन हमारे टोक्यो उलम्पिक से क्या बनते हैं इंडिया के फ्लैग बियरर जो ध्वज वाहक थे वो कौन थे तो ओपनिंग सेरेमनी में दो लोग एंसी मेरिकॉम थी जो बॉक्सिंग के लिए जानी आती है और मनप्रीट सिंग जो की होकी टीम के हमारे कैप्टन है ठीक है ओपनिंग सेरेमनी में दो लोग हो गएं एंसी मेरिकॉम और मनप्रीट सिंग ठीक है क्लोजिंग सेरेमनी उसमें कौन थे यह बजरंग पूनिया ठीक है तो दोनों का लग-लग याद रखना अलग-लग पूछ सकता है closing ceremony में बजरंग पूनिया और opening में MC मेरी कॉम और मनप्रीत सिंग ठीक है debut sport जो पहली बार sport खेला गया था olympic में पहली बार तो ये कौन सा था karate था ठीक है karate जो है पहली बार Tokyo Olympics में खेला गया Olympic की history में ठीक है अभी एक question पूछ लेता है Olympic की जो होती है पांच ring होती है ऐसे गोल-गोल करके ऐसे पांच बनाई जाती है तो ये पांच colors की होती है तो ये इनमें कौन से कौन से color आते हैं तो इसमें red, blue, yellow, green और black ये पांच color होती है तो इनको याद करने का हम ऐसे trick यूज कर सकते हैं तो ये red, blue, yellow, green ये क्या है लूडो के color होती है तो लूडो के color लूडो में जो गोड़ियां होती है हमारे ये चार रंग की होती है प्लस black तो ये चार और ये काला रंग ठीक है ऐसे याद रख सकते हैं अच्छा इंडियन इन उलम्पिक जियूरी मतलब ऑलम्पिक की जियूरी बनाई जाती है जिससे की decide होता है कि सब सही हो रहा है या नहीं हो रहा है उलम्पिक मेडल कौन जीता है तो इसकी जियूरी में ये important question उतार पवन सिंग जो इंडिया के ये पवन सिंग थे हमारे उलम्पिक की जियूरी में है ठीक है तो सिरफ इतने question हमें टोगी उलम्पिक से याद रखने है और फालतुए question याद नहीं रखने है ठीक है